कल मैंने अपने इंस्टाग्राम, जिसकी आईडी है flyair India, अगर आपने फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने एक पोस्ट डाला था, एक वैकेंसी का भी अपडेट अपने स्टोरी में डाला था जो कि थी Airindia Express के बारे में। इसके बाद मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आए आप लोग के साइड से ये पूछते हुए कि इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो अगर आप भी Airindia Express की इस वैकेंसी के लिए इंटरेस्टेड हैं, एयरलाइन एयरपोर्ट में जॉब पाना चाहते हैं, तो आज के इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा, जिसमें मैं आपको इसी वैकेंसी के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, उसके बाद एप्लीकेशन प्रोसेस, सैलरी कितनी मिलेगी, इंटरव्यू की तैयारी कैसे करनी है, क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इन सब के बारे में और भी कुछ खास बातें आपको बताऊंगा वीडियो के आखिरी में, जो कि आपके लिए हेल्पफुल होंगी आपके सपने को पूरा करने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। फ्रेंड्स, Airindia Express की ये जो वैकेंसी है ये है Cabin Crew के लिए, जिसके लिए बात करें अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तो केवल फीमेल कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तब भी मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आपको ये वीडियो ध्यान से देखना चाहिए, क्योंकि कभी ना कभी आपके लिए भी वैकेंसी जरूर आएगी। बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तो एचएससी या फिर पीयूसी यानी कि 10+2 आपका होना चाहिए रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी से। हाइट आपकी होनी चाहिए बेयर फुट यानी कि नंगे पांव 157 सेंटीमीटर। वेट आपका होना चाहिए बीएमआई के अकॉर्डिंग और बीएमआई आपकी होनी चाहिए 18 टू 22। एज आपकी होनी चाहिए 1 जून 2023 को 18 टू 27 इयर्स। आप इंडियन नेशनल होने चाहिए, आपका कंप्लेक्शन क्लियर होना चाहिए, कोई भी विजिबल टैटू, स्कार्स या फिर डेंटल ब्रासेस नहीं होने चाहिए। जॉब के नेचर को देखते हुए और इंटरव्यू के प्रोसेस को देखते हुए इंग्लिश और हिंदी में, खास तौर से इंग्लिश में आपकी कमांड, आपकी पकड़ अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि जो भी इंटरव्यू होता है वो इंग्लिश में ही होता है। और सबसे ज़रूरी और ख़ास बात, आपका जो नेचर होना चाहिए वो फन लविंग होना चाहिए। तो अगर आपको लगता है कि आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे रखा है, आपको उसे क्लिक करके अप्लाई करना होगा। जब आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का वेब पेज ओपन होता है, जिसमें जो भी डिटेल्स मांगे गए हैं वो आपको शेयर करना होता है। सबसे पहले आप अपनी ईमेल आईडी डाल दीजिए, उसके बाद मोबाइल नंबर, करंट लोकेशन यानी कि आप अभी फिलहाल कौन से सिटी में हैं, प्रेफर्ड इंटरव्यू लोकेशन, आप इंटरव्यू कहाँ चाहते हैं। वैसे ये जो इंटरव्यू है ये आपको डिफरेंट लोकेशंस के लिए हैं, जिसका कि डिटेल आप देख पा रहे हैं। हाइट आपकी कितनी है इन सेंटीमीटर वो डाल दीजिए, वेट आपका कितना है वो डाल दीजिए, बीएमआई रेंज जो कि मैंने बताया था 18 टू 22, लेकिन आपका एक्चुअल क्या है वो डाल दीजिए। जेंडर में डेफिनेटली ये जो वैकेंसी है केवल फीमेल के लिए है तो फीमेल पर टिक कर दीजिए। डेट ऑफ बर्थ आपका क्या है वो डाल दीजिए। एयरलाइन एयरपोर्ट के जॉब के लिए और खास तौर से Cabin Crew के जॉब के लिए पासपोर्ट जरूरी होता है, तो पासपोर्ट नंबर यहां पर डाल दीजिए। उसके बाद ये जो दो बॉक्स आपको दिख रहे हैं सर्कल्स, यहां पे आप एक्नॉलेज कर दीजिए, यानी कि आप इसको टिक कर दीजिए। फाइनली नीचे आइए, जो थर्ड वाला है इसको भी टिक कीजिए और नीचे जो सबमिट का बटन है आप यहां पर सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद आपका डिटेल चला जाता है कंपनी के पास, कंपनी उसको रिव्यू करेगी और उसके अकॉर्डिंग आपको एडवाइस करेगी इंटरव्यू के पूरे डिटेल्स के बारे में।
तो अगर आप जा रहे हैं इंटरव्यू के लिए तो आपको कुछ वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं जिसकी ज़रूरत होती है इंटरव्यू के टाइम में। डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड में फुल वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लेके जाइएगा, updated resume, passport, PAN card और आधार कार्ड, इन सब की ओरिजिनल और फोटोकॉपी दोनों ले लीजिएगा। जितने भी आपके पास एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स हैं, टेंथ ट्वेल्थ अगर आपने ग्रेजुएशन भी कर रखा है, इन सब की ओरिजिनल और जेरोक्स कॉपी दोनों ले लीजिएगा। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ यहाँ पर ज़रूरी है। और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, आप एक्सपीरियंस्ड Cabin Crew हैं, तो अपना एसीपी कार्ड ज़रूर साथ में कैरी कर लीजिएगा। तो अब बात आती है कि अप्लाई करने के बाद क्या होगा। अप्लाई करने के लगभग एक से डेढ़ घंटे के अंदर, वैसे यहाँ तो दिया गया है एक घंटे के अंदर आपके पास कुछ डिटेल्स आएंगे, आप उनको नोट कीजिए और जो भी डिटेल्स अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो के स्क्रीन पे, आपको यहाँ पर चले जाना है इंटरव्यू के लिए। तो अगर आप जा रहे हैं इंटरव्यू के लिए तो नीचे वाले वीडियो को और लेटेस्ट वैकेंसी के बारे में जानने के लिए ऊपर वाले वीडियो को जरूर देखिएगा। Best of luck.